Hello friends, VK competition classes में आपका हार्दिक स्वागत है। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ में आज मैं आपको BSc final years physics paper first के जो जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है हर इकाई में उनको बताऊंगा। अगर आपने और कुछ पढ़ लिया है बहुत अच्छा है, लेकिन ये जो क्वेश्चन है इनको एक नज़र देखते जाइएगा, इनमें से कोई भी क्वेश्चन आ सकता है आपके। हर क्वेश्चन के लगभग पंद्रह दस आठ दस क्वेश्चन है, तो उनको देख लीजिएगा। स्टार्ट करते हैं यूनिट फर्स्ट से। यूनिट फर्स्ट का पहला क्वेश्चन है थॉम्सन प्रकीर्णन, रमन प्रकीर्णन एवं कॉम्पटन प्रकीर्णन को परिभाषित करना है। सेकंड क्वेश्चन है प्रकाश विद्युत प्रभाव के संदर्भ में देहली ऊर्जा का क्या अर्थ है, तरंग पैकेट क्या है, समूह वेग की सहायता से डी ब्रोगली संबंध का निगमन कीजिए, हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता सिद्धांत को समझाना है, तरंग फलन का प्रसामान्यीकरण समझाइए। ये शॉर्ट क्वेश्चन हो गए। अब लॉन्ग क्वेश्चन में है कॉम्पटन इफेक्ट बताना है और इसको प्रूव करना है कि lambda equal to H upon M C one minus cos phi. अगला क्वेश्चन प्रकाश विद्युत प्रभाव के बारे में बताना है और साथ में बताना है कि चिरसम्मत सिद्धांत क्यों सफल रहा, असफल रहा, सॉरी। प्लांक के क्वांटम सिद्धांत द्वारा आइंस्टीन ने इसे प्रकार, इसके किस प्रकार समझाया। कृष्ण पिंड वर्णक्रम से क्या तात्पर्य है, चिरसम्मत सिद्धांत द्वारा इसे क्यों नहीं समझाया गया, प्लांक के क्वांटम सिद्धांत द्वारा इसकी व्याख्या कीजिए। अगला क्वेश्चन, एक प्रयोग, एक ऐसे प्रयोग का वर्णन कीजिए जिससे डी ब्रोगली की तरंग परिकल्पना की पुष्टि होती है। द्रव्य के कण तरंग द्वैतवाद की व्याख्या कीजिए तथा डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य का सूत्र व्युत्पन्न कीजिए। डी ब्रोगली द्रव्य तरंग की अभिधारणा के आधार पर क्वांटम शर्त J equal to N S upon two pi प्राप्त कीजिए। कला वेग तथा समूह वेग में अंतर स्पष्ट कीजिए। तेरहवां क्वेश्चन है हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता संबंध को समझाना है और चौदहवां क्वेश्चन भी हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता सिद्धांत से ही संबंधित है। इसमें आप हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता सिद्धांत को, समूह वेग और कला वेग को, उनके डेरिवेशन को अच्छे से कर लीजिएगा। अब आते हैं यूनिट सेकंड पर। यूनिट सेकंड पर पहला क्वेश्चन है श्रोडिंजर तरंग समीकरण को समझाना है। अनंत गहराई तथा चौड़ाई ए के एक विमीय विभव कूप में कण के लिए श्रोडिंजर तरंग समीकरण लिखिए। नेक्स्ट, श्रोडिंजर के समय निर्भर तथा समय मुक्त तरंग समीकरण लिखिए तथा सिद्ध कीजिए। इसको अच्छे से कर लेना, ये टाइम डिपेंडेंस और इंडिपेंडेंस, इस पर क्वेश्चन बन सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बॉक्स में मुक्त कण के लिए श्रोडिंजर समीकरण को हल कीजिए तथा इसके लिए विभिन्न आइगन फलनों एवं ऊर्जा के आइगन मानों की गणना कीजिए। नेक्स्ट है, अनंत चौड़ाई एवं परिमित ऊंचाई के विभव प्राचीर से कण का पारगमन कैसे होता है, इसको समझाना है। मुक्त कण ठोस घूर्णक को विस्तार से बताना है। सुरंगन इफेक्ट बताना है। हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता सिद्धांत के आधार पर बोर का, बोर की प्रथम कक्षा की त्रिज्या ज्ञात करनी है। सरल आवर्ती दोलित्र के लिए श्रोडिंजर इक्वेशन करना है तथा इसे सॉल्व करना है। इसमें मुख्य जो है वो श्रोडिंजर इक्वेशन है और सुरंगन इफेक्ट, इन दोनों को अच्छे से पढ़ लीजिएगा। पढ़ने ये पूरे हैं, ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन इनको सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है तो श्रोडिंजर इक्वेशन हो गया एक बोर के प्रथम मॉडल के संबंधित में, और तीसरा है सुरंगन इफेक्ट। अब आते हैं अगली इकाई पर, इकाई थर्ड। इसमें आपको पहला क्वेश्चन है, बोर मॉडल की कमियां बतानी है, बोर मॉडल वर्ण नियम पर टिप्पणी बतानी है। एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, एल इक्वल टू थ्री तो एम एल के मान बताने हैं। हाई हाइड्रोजन तथा ड्यूट्रॉन परमाणु के वर्णक्रम में क्या अंतर है, इसकी व्याख्या करनी है। एल एस तथा जे जे युग्मन को समझाना है। क्वांटम सिद्धांत के अनुसार परमाणु में किसी इलेक्ट्रॉन की अवस्था व्यक्त करने के लिए किन किन क्वांटम संख्याओं की आवश्यकता होती है। स्पेक्ट्रम रेखाओं की तीव्रता के नियम लिखने हैं। डुआन तथा हंट का नियम समझाना है। बोर मॉडल के अनुसार हाइड्रोजन परमाणु में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा तथा तरंग संख्या के लिए सूत्र प्राप्त करना है। सामान्य जीमन इफेक्ट क्या है, इसकी व्याख्या कीजिए तथा विस्थापन के लिए व्यंजक ज्ञात कीजिए। तो ये दस क्वेश्चन है इकाई थर्ड के लिए। अब नेक्स्ट इकाई पर बढ़ते हैं, लेकिन पहले आपको बता दें कि आपको जो जो प्रॉब्लम हो या कोई आपका क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें, हम शीघ्र से शीघ्र उसका आंसर देने की कोशिश करेंगे। अब आगे बढ़ते हैं इकाई फोर पर। पहला क्वेश्चन है, शुद्ध कंपनिक एवं इलेक्ट्रॉनिक कंपनिक वर्णक्रम का संक्रमण लिखिए। इलेक्ट्रॉनिक वर्णक्रम कैसे बनता है? शुद्ध घूर्णन वर्णक्रम का संक्रमण नियम क्या है? दौलित्र की शून्य बिंदु ऊर्जा से क्या अभिप्राय है? दौलित्र की शून्य बिंदु ऊर्जा क्यों होती है? कंपनिक वर्णक्रम क्या है, इसको समझाना है। आपतित एक वर्णी प्रकाश की आवृत्ति न्यू है, स्टोक रेखाओं की आवृत्ति वी वन तथा एंटी स्टोक रेखाओं की आवृत्ति न्यू टू है, तो रमन विस्थापन कितना होगा इसको बताना है।
द्विपरमाण्विक अणु के कंपनिक वर्णक्रम को समझाना है तथा इसे प्रूव करना है। एक द्विपरमाण्विक अणु के शुद्ध वर्णक्रम का वर्णन करना है एवं द्विपरमाण्विक अणु की घूर्णन ऊर्जा अवस्था क्वांटीकृत होती है परंतु समधुरस्थ नहीं होती, इसको बताना है। एक द्विपरमाणुक अणु के शुद्ध घूर्णन एवं घूर्णन कंपन वर्णक्रम की विवेचना करनी है, रमन इफेक्ट बताना है और द्विपरमाणुक अणु के वर्णक्रम के पास अवरक्त बैंडों की विवेचना बतानी है। अब आते हैं लास्ट यूनिट पर, यूनिट फिफ्थ। यूनिट फिफ्थ का पहला क्वेश्चन है, नाभिक की बंधन ऊर्जा किसे कहते हैं, बीटा क्षय क्या है, नाभिकीय विखंडन व नाभिकीय संलयन को समझाना है, नाभिकीय कोश तथा द्रव बूंद प्रतिरूपों की तुलना करनी है, गाइगल नटल नियम समझाइए, कोश मॉडल की विवेचना करनी है, द्रव बूंद मॉडल संख्या किन तथ्यों पर आधारित होती है, सेमी इंपीरियल द्रव्यमान सूत्र पर टिप्पणी करनी है और बंधन ऊर्जा वक्र को समझाना है। तो ये थे कुछ पांचों यूनिट के जो जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे bsc final year के। वीडियो पसंद आई हो या ना आई हो, लेकिन जो ये क्वेश्चन है इनको ज़रूर आप सॉल्व कर लीजिएगा, ये आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे पेपर एग्जाम में। Best of luck for exam and comment में आप आपकी क्वेरी जो भी हो उसको ज़रूर बताइए। Thank you so much.